हेलो फ्रेंद्स वेलकम टू दी पारसना ब्लॉग और स्वागत करता हूं मैं आपका नए ब्लॉग मैं उमीद करता हूं कि आज आप सारे अच्छे होंगे तो आज संड़े हैं और आज हम जा रहे हैं माता के मंदिर में बंगला मुखी माता के मंदिर में पांसो साल पुराना यह मंदिर है तो आपको इसकी हिस्ट्री के बारे में बताएंगे और वहां का व्यू दिखाएंगे कैसा है तो इस ब्लॉग में में सालास्ट दूरूर बने रहे हैं इस ब्लॉग से आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा और आपकी नॉलिज बढ़ेगी तो चलो चलते हैं खते हैं और देखते हैं कैसा बंता है आज कब लॉघ यह सान मेरा बाही कालनी जाना फिर आज मंदिर कौनसे मंदिर जा आज हम जा रहे हैं फ्रेंड्स बंटा के मंदिर कोटला एं या डाला है पर्स में पर्स के नदर दढ़ा देख खोड़ कोड़ आज यहां पर देखो सुआर्लैन का अपन लगा है नशेल आईबेग तूमंदी तूमंदी यह देखो दिन ना यहां पर मशीने चलती है आगे टरनल भी तरनल भी दिखाते हैं आपनों पास्ट किरेश्ट तरनल दिखना शुरू हो रही है तो दो दो टरनले हैं यहां पर एक आदि जानेगे तूमंदीर दिखना शुरू हो गया जाना है यह पार वो प्राचिन मंदिर हम पहुंचने वाले हैं माता के मंदिर में यहां पर और चाहeking काफी तरनलनल उस कुल शूरू हो एक देखने को मिलेगी तो इस वीडियो को पिलकुल भी स्किप मत करना और इस वीडियो को अच्छे से पूरा देखना अगर आप स्किप करोगे तो आप अच्चे से मुलिक्ड को मिस्कर जाओ одном मेरे वीडियो को देखके इंजॉय करना और कमेंट करके जुरूर बुताना कैसी लगी ये वीडियो और यहां से ट्रैक शुरू है अपना वह तक जाएंगे हम वहां तक सुलो बने रहो व्लोग में लो फ्रेंट्स अब हमने चड़ाई कर दी है शुरू और आपको दिखाते हैं यहां के खूबसूरत वादियां यह हमारा पूल जहां से हमोगे जाएंगे पांसो साल पुराने इस मंदिर की रोचप बाते में आपको बताओंगा जो की लोकल लोगों को पता हैं बड़ जो हमारे यहां पे विजिट करने आते हैं हमारे टॉरिस्ट उनको नहीं पता तो जो इस मंदिर का पीला कलर है जिसे हम इंग्लिश में जलो बोलते हैं वो इस इसलिए इसका कलर पीला है यह जो आप प्यारा सा एरिया देख रहे हैं इस जगा का नाम कोटला है और इसकी दूरी पठान कोट से 45 किलोमेटर की है और धरमशाला से 44 किलोमेटर की है भक्ति करने का अब टाइम हो गया है तो जल्दी से एक चोटा सा मंतर पढ़ लेते हैं ओम नमस्षिवाए पीला रंग होने के कारण माता का दूसरा नाम पितांबरी भी है और यह देखिए कितना अच्छा व्यू है दिल को सुकून मिल जाएगा देखके माता की उत्पत्ति का में कारण यह था कि जो ब्रमाजी का ब्रहमास्त्र है उसे वापिस लाने के लिए माता को कारेशों पढ़े था उस ब्रमास्त्र को माता जी अपने पास लेके आगे थे और जो राक्षिस है उसकी मिर्ट्यू उसकी जीवा पकरकर हुई थी माना यह जाता है कि माता का हवन बहुत ही शक्तिशाली है और उसके एजल्ट 36 दिनों के अंदर दिखाई देते हैं है अभी भी अंदर हवन की अवाज सुनाई दे रही है अंदर जल्के देखते हैं कैसा है मंदर और उसकी प्रक्रिया तो थोड़ा आपको दिखाएंगे यह है राधा क्रिशन का मंदर पहले सैम गया है माथा टेकने के लिए और उसके बाद मेरी बारी है तो पहले सैम को दिखाएंगे काफी दिनों के बाद मैं मंदिर में आया हूँ और मंदिर आके मुझे अच्छा लग रहा है और अभी माथा टेके माथा से आशिरवार लेते हैं और अपनी सुख शांती और परिवार के शांती के लिए राधना करते हैं फ्रेंड सी जो मंदिर है ये बलखंडी बगला मुखी माथा मंदिर से भी पहले बना है तो ये काफी पुराना मंदिर है ये राधा कृशन का मंदिर है और कृशन जी से आशिवा लेते हैं अपने लिए और अपने परिवार के लिए परक्रिमा कर लेते हैं मंदिर की और गोंके देखते हैं मंदिर कैसा है ये देखे पूरा पीले रंका है ये हमारे शिवजी है और कहा जाता है कि जहां जहां माता बगला मुखी कावास होता है वहाँ वहाँ शिवजी भी साथ होते हैं क्योंकि बगला मुखी माता की भी कीसरी आँख होती है जाते जाते अब लास्ट बार आपको दिखा रहते हैं मंदिर कैसा है और यहां पर देखिए लोग बैटे हैं हवन के लिए और यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है हमारा मंदिर पीले रंग में लाल चुन्नी के साथ काफे एचले सजा हुआ है यह देखिए सोलर पैरनल रखे हैं यहां पर बिजली के लिए यह देखो मंदिर की फैमिली तो यह थी बगला मुखी माता की पूरी कहानी मैंने चंग शब्दों में आपको बताने की कोशिश की है उमीद करता हूं कि आपको समझ आया होगा और आपको अच्छा लगा होगा अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो इससे लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर दें अपने प्यार को ऐसे ही बरकरार रखना जै बगला मुखी माता